क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण। आचार्य चंदन शांडिल्य जी से क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण। आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन सांडिल प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी के अपने एवं सबसे खास लोकप्रिय कार्यक्रम kundli darshan में। और इस कार्यक्रम में बात करेंगे कि आज से अगले पांच दिन तक घर में ना करें किसी भी प्रकार के कोई शुभ काम। जी हाँ, 15 नवंबर से शुरू हो रहे हैं पंचक, जो कि 20 नवंबर तक रहने वाले हैं। आज कार्तिक शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि और गुरुवार का दिन है। आज धनिष्ठा नक्षत्र है, जो कि आज सुबह आठ बजकर पैंतालीस मिनट से पूरा दिन पार करके कल सुबह ग्यारह बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। और इसके साथ ही 15 नवंबर की रात दस बजकर सत्रह मिनट से तारीख 20 को शाम के छह बजकर चौंतीस मिनट तक पंचक के नक्षत्र रहेंगे। याद रखना है आपको तारीख 20 तारीख को शाम के छह बजकर चौंतीस मिनट तक यह पंचक नक्षत्र रहने वाले हैं। धनिष्ठा से लेकर रेवती तक पांच नक्षत्रों को पंचक नक्षत्र कहा जाता है। इन नक्षत्रों के दौरान कुछ कार्य करने की विशेष मनाही होती है। पंचक नक्षत्र के दौरान कई ऐसे कार्य हैं जो नहीं करना चाहिए, खास करके घर में शुभ वो काम जो आपको नहीं करना चाहिए, इसके बारे में अब आपको हम बताएंगे, जो कि आप ध्यानपूर्वक सुने। सबसे पहले अगर आप कोई मकान बना रहे हैं तो इन दिनों में मकान का ढलाई ना करें, क्योंकि पंचक में मकान से निर्मित काम नहीं करना चाहिए, ऐसा शास्त्रों में निषेध माना गया है। इससे आपके घर पर नकारात्मक प्रभाव हो सकता है। हिंदू धर्म में माना जाता है कि पंचक के दिनों में चारपाई बनवाना अच्छा नहीं होता है, यह बहुत बड़े संकट को बुलावा देता है, इसलिए इन दिनों में चारपाई भी ना बनवाएं।
तीसरा, अगर किसी की शादी हुई है और नई दुल्हन को घर में लाना चाह रहे हैं तो इन दिनों में आप अपने घर में नई दुल्हन को ना लाएं। खास करके इन पांच दिनों में लाना या विदा करना अशुभ माना जाता है। इससे आपके आपसी संबंध में दूरियां बढ़ेगी और आपके रिश्ते ठीक होने के बजाय खराब हो जाएंगे। अब अगली बात, जीवन और मृत्यु ये दो ऐसी चीजें हैं जो इंसान के हाथ में नहीं है। इसमें ना आप कुछ कर सकते हैं ना कोई और कुछ कर सकता है। तो पंचक में अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु हो गई तो उसके अंतिम संस्कार ठीक ढंग से ना किया गया तो पंचक दोष लग सकता है। यहां तक कि panchak me mrityu होने पर कुछ विशेष प्रकार के प्रावधान शास्त्रों में बताए गए हैं जिससे आपको पंचक दोष ना लगे। इसके बारे में विस्तार से गरुड़ पुराण में बताया गया है, जिसके अनुसार अगर अंतिम संस्कार करना है तो किसी विद्वान पंडित से सलाह लेना चाहिए और साथ में जब अंतिम संस्कार हो रहे हों तो सब के साथ आटे या कुश के बनाए हुए पांच पुतले बनाकर अर्थी के साथ रखें और इसके साथ शव की तरह ही इन पुतलों का भी अंतिम संस्कार विधि विधान से करें। इससे आपको पंचक दोष नहीं लगता है। अब अगले काम जो आपको नहीं करना चाहिए, कोई भी नया काम यदि आप शुरुआत करना चाह रहे हैं, जमीन जायदाद, वाहन आदि की खरीद या बिक्री करना चाहते हैं या कोई भी कानूनी काम की आप शुरुआत करना चाह रहे हैं तो इन दिनों में नहीं करना चाहिए। पंचक के दौरान खास करके लकड़ी, तेल, ईंधन एवं छत से संबंधित कोई भी काम नहीं करना चाहिए या उससे जुड़े किसी प्रकार की सामग्री को एकत्रित नहीं करना चाहिए। इससे आपको दोष लगता है और इन कामों से आपको इन दिनों में बचना चाहिए। पंचक के दिनों में आपको घनिष्ठा नक्षत्र के दौरान खास करके आग से जुड़े कोई भी कार्य करने से बचना चाहिए। इससे आग लगने का खतरा बना रहता है। दक्षिण द्वार को यम द्वार भी कहा जाता है। खास करके दक्षिण दिशा में इन दिनों जाना बहुत ही अशुभ माना जाता है। तो पंचक के समय दक्षिण दिशा की यात्रा ना करें, ऐसा करने से हानि होना लगभग तय है।
तो दर्शकों, इन बातों का अपना ख्याल रखें अपने जीवन में, जिससे आपको किसी भी प्रकार के नकारात्मक ऊर्जा या नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन में ना आ पाए। ज्योतिष एवं धर्म से जुड़े अनेक रहस्यपूर्ण महत्वपूर्ण बातों की जानकारी प्राप्त करने के लिए जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी अगले कार्यक्रम में, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।